हेलो दोस्तों, अगर आप भी बार बार आईपीओ में अप्लाई करते हैं और अगर आपको आईपीओ में अलॉटमेंट नहीं मिलता है तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए है। आपको मैं दोस्तों आज एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिसको आप अगर अप्लाई करेंगे तो आपके आईपीओ में अलॉटमेंट होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों ये पूरा का पूरा लक का गेम होता है, लेकिन दोस्तों अगर आप इस ट्रिक को फॉलो करेंगे तो आपके 80 से 90% चांसेस हो जाएंगे कि आपको आईपीओ में अलॉटमेंट मिल जाए। तो मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं, आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों मैंने आईपीओ से रिलेटेड इस चैनल पर काफी सारे वीडियोस बनाए हैं। अगर आपको आईपीओ में अलॉटमेंट से रिलेटेड वीडियोस देखने हैं तो आपको अलग से एक प्लेलिस्ट देखने को मिल जाएगी, उसमें आप आईपीओ से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियोस को देख सकते हैं। तो मैं दोस्तों इस वीडियो में आपको वो ट्रिक बताने वाला हूं जिसके माध्यम से आपके आईपीओ में अलॉटमेंट के चांस 80 to 90% बढ़ जाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों जैसे जैसे इंडिया में डीमैट अकाउंट की संख्या बढ़ रही है वैसे वैसे लोग ज़्यादातर आईपीओ में अप्लाई कर रहे हैं, शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। अगर ज़्यादा लोग आईपीओ में अप्लाई करेंगे तो जाहिर सी बात है कि दोस्तों आईपीओ में अलॉटमेंट के चांस कम होंगे। लेकिन दोस्तों आपको स्मार्टली काम करना है, आपको हर आईपीओ में अप्लाई नहीं करना है, आपको स्मार्ट तरीके से आईपीओ में अप्लाई करना है, तब जाकर दोस्तों आपके अलॉटमेंट के चांस बढ़ेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे ज़्यादा यूजफुल ट्रिक मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ। मैं भी दोस्तों इस ट्रिक को फॉलो करता हूँ और दोस्तों मुझे भी आईपीओ में अलॉटमेंट मिलता है। पिछले साल दोस्तों मुझे हर आईपीओ में अलॉटमेंट मिला है। जो भी मैंने इस ट्रिक के माध्यम से आईपीओ में अप्लाई किया है उसमें दोस्तों मुझे 80 to 90% IPO में अलॉटमेंट मिला है। तो अगर आप भी इस ट्रिक को फॉलो करेंगे तो आपको भी दोस्तों जरूर आईपीओ में अलॉटमेंट मिलेगा। और दोस्तों वो ट्रिक है आईपीओ में इश्यू साइज की ट्रिक, यानी जो भी आईपीओ अनाउंस होता है उसमें दोस्तों एक इश्यू साइज होता है, उसको दोस्तों आपको देखना है। अगर आईपीओ का इश्यू साइज 1500 करोड़ रुपए से ज्यादा का है तो उसमें दोस्तों आपके आईपीओ में अलॉटमेंट के चांसेस 70 to 80% होंगे। अगर आईपीओ का इश्यू साइज 1500 करोड़ रुपए से ज्यादा है तो उसमें दोस्तों आपको सारे फैमिली मेंबर्स के डीमैट अकाउंट से आईपीओ में अप्लाई करना है, आपको जरूर 1 से 2 आईपीओ में अलॉटमेंट मिल जाएगा। मुझे दोस्तों पिछले साल काफी सारे आईपीओ में अलॉटमेंट मिला है। जो 1500 करोड़ रुपए से ऊपर के आईपीओ आए हैं उनमें सारों में मुझे अलॉटमेंट मिला है। तो ये ट्रिक दोस्तों आप फॉलो कर सकते हैं। अगर आईपीओ का इश्यू साइज 1500 करोड़ रुपए से ज्यादा है तो आपको अपने सारे फैमिली मेंबर्स के डीमैट अकाउंट से आईपीओ में अप्लाई करना है, आपको 2 से 3 आईपीओ में जरूर अलॉटमेंट मिल जाएगा। क्योंकि दोस्तों अगर आईपीओ का इश्यू साइज बड़ा होगा तो उसमें दोस्तों एप्लीकेशन कितनी भी ज्यादा आ जाए लेकिन उसमें अलॉटमेंट के चांस ज्यादा ही होंगे। तो आपको दोस्तों इस ट्रिक को ध्यान में रखना है। और दोस्तों अगर आईपीओ का इश्यू साइज 1500 करोड़ रुपए से कम है और 1000 करोड़ रुपए से ज्यादा है तो उसमें दोस्तों आपके चांसेस होंगे 50 to 60% कि आपको आईपीओ में अलॉटमेंट मिल जाएगा। तो अगर आईपीओ का इश्यू साइज 1000 करोड़ रुपए से 1500 करोड़ रुपए के बीच में है तो भी दोस्तों आप आईपीओ में एप्लीकेशन लगा सकते हैं। उसमें भी दोस्तों आपके 50 to 60% chance होंगे कि आपको आईपीओ में अलॉटमेंट मिल जाए। और दोस्तों अगर 1000 करोड़ रुपए से नीचे का आईपीओ है तो उसमें दोस्तों आपके चांसेस बहुत ही कम होंगे।
20 to 30% chances होंगे कि आपको आईपीओ में अलॉटमेंट मिल जाएगा। वो भी दोस्तों अगर 500 से 1000 करोड़ के बीच में है तो ही दोस्तों आपके 20 to 30% chances है कि आपको आईपीओ में अलॉटमेंट मिल जाए। और दोस्तों अगर 500 करोड़ रुपए से नीचे का आईपीओ है तो वो दोस्तों पूरा का पूरा लक पर डिपेंड करेगा कि आपको में आईपीओ में अलॉटमेंट मिल जाए। उसमें दोस्तों आप कुछ भी नहीं कर सकते। आप दोस्तों अगर ज्यादा से ज्यादा एप्लीकेशन लगाएंगे तो भी दोस्तों आपके अलॉटमेंट के चांस बहुत ही कम होंगे। आपको 5 to 8% chances होंगे कि उस आईपीओ में अलॉटमेंट मिल जाएगा, या 5% से भी नीचे चांसेस होंगे कि आपको इस आईपीओ में अलॉटमेंट मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको स्मार्टली आईपीओ में अप्लाई करना है तो 500 करोड़ से नीचे के जो भी आईपीओ है उनमें दोस्तों आपको कम से कम एप्लीकेशन लगानी है। 500 से 1000 करोड़ के बीच में अगर आईपीओ आता है तो उन आईपीओ में दोस्तों आप 2 से 3 एप्लीकेशन लगा सकते हैं। और 1000 करोड़ से 1500 करोड़ रुपए का आईपीओ आता है तो उसमें दोस्तों आप सारे फैमिली मेंबर्स के डीमैट अकाउंट से आईपीओ में अप्लाई करें ताकि दोस्तों आपके अलॉटमेंट के चांस सबसे ज्यादा हो। और दोस्तों अगर 1500 करोड़ रुपए से ऊपर का आईपीओ है तो डेफिनेटली दोस्तों अगर आप 5 से 6 एप्लीकेशन लगाएंगे तो उसमें दोस्तों आपको ज्यादातर आईपीओ में अलॉटमेंट मिल जाएगा। एक एप्लीकेशन पर भी दोस्तों मुझे आईपीओ में अलॉटमेंट मिला है, लेकिन दोस्तों अगर आपकी आईपीओ में एप्लीकेशन ज्यादा होगी तो उसमें आपके अलॉटमेंट के चांस भी ज्यादा होंगे। तो ये दोस्तों बहुत ही सुपर ट्रिक है, इसको आप जरूर यूज करिएगा। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिक है। मैंने दोस्तों पिछले 2-3 साल से इस ट्रिक को आईपीओ में यूज किया है और दोस्तों मुझे हर आईपीओ में अलॉटमेंट मिला है। 80 to 90% IPO में मुझे अलॉटमेंट मिला है। तो यहाँ पर दोस्तों आप इस ट्रिक को फॉलो कर सकते हैं। आईपीओ में इशू साइज का काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है, क्योंकि दोस्तों अगर इशू साइज आईपीओ का बड़ा होगा तो उसमें अलॉटमेंट के चांस भी ज्यादा होंगे। तो इस ट्रिक को दोस्तों आप जरूर फॉलो करिए। 3-4 आईपीओ में आप एप्लीकेशन लगाइए और उसके बाद दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए कि आपको अलॉटमेंट मिला है या नहीं मिला। तो इस प्रकार दोस्तों ये इंपॉर्टेंट ट्रिक है, इसको आप जरूर फॉलो करिएगा। आज के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। आईपीओ से रिलेटेड अगर आपको वीडियो देखने हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। IPO Allotment पर मैंने अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है, उसमें काफी सारे इंपॉर्टेंट वीडियोज मैंने बताए हैं कि आपको HNI category में किस प्रकार अप्लाई करना है, किस प्रकार आप अलग अलग कैटेगरी में आईपीओ अप्लाई कर सकते हैं, कौन सी कैटेगरी में अलॉटमेंट किस प्रकार होता है, वो सारे वीडियोज दोस्तों आपको उस प्लेलिस्ट में देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें ताकि आपको फ्यूचर में भी आईपीओ से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग, देखते रहिए Wealth Riser.